अरे ठोग दिया अरे ठोग दिया भाई मार्किट के अंदर ही ठोग दिया कैसा चला रहा है ये पीड़ा ये रास्ता बना दो यार ये रास्ता जल्दी बना दो ये वाले वीडियो के अंदर हम लोग बात करें के मोटर व्लागिंग सेटप के बारे में जो मैं यूस करता हूं उह फेट्रोलते आ regards can't you जाबी भुल गिए भाई पेट्रोल गी लगा ना लगा ले dei चाबी हिपुल गयी में वही बोला यार पेट्रोल तु भरा वाई पिर भी तो इसे चल्ड़ो आभए चलो निकलो अभी ए यारे अरे ठोक दिया भाई मार्केट इंदर इंदे दिया कि भाई आगे ले लो ना आगे आगे अरे आगे ले यार आज का वीडियो होने वाला है भाई अपने गोप्रो सेट अप के बारे में मस्त दिन सुहाना है और गाड़ी अपने को धुलाना है तो पहले कराएंगे इसको वाश फिर आगे जाएंगे आज का दीन भाई बहुत ही मस्त है क्योंकि काफी टाइम के बाद बारिश रुकी है और धूप है इसलिए हमने जो अपना हल्क ताना बहुत ही गंदा हो चुका था पहली फुरसत में उसको साफ कराने का डिसेजन लिया इसलिए चका चक कर दिया भाई डिजल वाश से और बह पीड़ा यह रास्ता बना दो यह रास्ता जल्दी बना दो यह वाला वीडियो आने के लिए काफी टाइम हो गया क्योंकि अलमस्स दो हफ्ते हो गया यह वाले वीडियो को आने के लिए क्योंकि बीच में कुछ ऐसी चीज़े हो गए थी जो मैनेज कर पाना थोड़ा सा मु सब्सक्राइब डाइब या चीज़े मैं मोटर व्लोंगिंग चाहिए अगर आप एक मोटर व्लोंगिंग श्टार्ट कर रहे हो तो मोटर व्लोगिंग के लिए म हाँ काफी लोगों के पास यार प्रॉब्लम है पैसे नहीं है नहीं मैनेज हो पाती चीज़े तो वो लोग अपना कर रहे हैं उन लोगों गलत तो नहीं बुलूगा लेकिन लोग यह चीज बुलूगा के भाई कॉंपुडिशन बहुत है अगर आप मोबाइल पर ना करो ना मोटो व्लोगिंग कैसा भी करके छोटा मोटा खर्चा करके अगर आप एक गोप्रो का सेटप लेते होना तो सब में बेस्ट कॉलिटी आपको मिलती है वाइल पर जो मोटो व्लोगिंग कर रहे हैं ना मैं उन लो प्रोब्लम कॉलिटी का प्रोब्लम वह बहुत सारी चीज़े होती है फिर आपका ही वीडियो ना थोड़ असा लो कॉलिटी भी दिखता और आज के तारिक में यूटूब पे लो कॉलिटी दिखाना बोलते ना एक बहुत बड़ा बोलते ना पंगावी है और है यूज कर रहा हूं मेरे मोटू व्लोग दिल्छिंग के लिए या यह नजी सब में फेब्रेट प्लेस मेरी एंमेरे मेरे यहां से करते करते आ रहा है कि कुछ है कि को ने भाई को ने हाँ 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 भाई ट्रेवल भी दिम्मी कि मैं वहला कौन हौन मार रहा है तो आज बात करें कि स्टेजे कौनसे और मेरे पास मायक कुणसा है और मैं क्या यूस कर रहाः हूं मोटर व्लोगिंग संटर के लिए था बहले तो मैं दिखाता हो आपको यह है अधले MR के उपर धी मैंने बनाया है और इसकी कॉलिटी कि लिए कτα olduğ MARTIN UP तुमक्त हो यह लगाना बहुत ही जरूरी है आपका माइक लगताःटा यह माइक यह लगा उगा हुआ है इसका होना वहा जरूरी है अगर आप मोटर फ्लॉगिन कर रहे हो आपको माइक अड़क्टर भी लेना बहुत ही जरूरी है क्योंकि अगर आप साउंड के लिए देखते होना तो आपको जब तक माइक अड़क्टर आपने नहीं लगाया तो हेलमेट के अंदर आप माइक डाल रहे होना तो फिर उपकी आवाज भी है है ये सूपप और यह है मेरे पास स्टर्ट का हेलमेट् jam very brand अब है या ये है इसका वहाँ केस कभण यह यह यूलांजी का भाई ये बहुत ही बेस्ट है यार है बहुत ही मस्ट है या राशी बहा यék अच्छा ब acrony collagen निकाल ने है यह भाय बहुत ही काम आता ही रहा है और उसके बाद में मैं बात करता हूं बैटरी इसकी मेरे पास जो बैटरी है यह blue वाली जो है ना यह गोपरो के साथ मुझे आई थी उसके साथ में मैंने extra यह दो वाली लीती जो एक गोपरो के अंदर है अभी मेरे हाथ में एक है यह बहुत ही बढ़िया बैकप देती है यह साड़े 800 mh की है ये क्योंकि अगर आप मोटर व्लोगिंग करते हो ना तो आपके पास दो बैटरी एनिहाओ होना बहुत ही जरूरी है उसके चार्जर के साथ ये गोपरो के साथ ही मुझे आया था चार्जर खाली मैंने बैटरी एक्स्टर लीती और उसके साथ ये चोटे मैं यहाँ से आप करते हो यह है यहाँ से चोटा तैप सी के लिए जाएगा और यहां से जो डारिक्ली है यूएस्बी के लिए यह बहुती बढ़िया यह मस्त एक्दम अच्छा एक्दम बतना चोटा पैकेट बड़ा धमाका और यह है वह वह वाला माइक जिसके मैं बात क कर रहा था भाई यह सब में बेस्ट कॉलिडी का माईक है सस्ता भी है और टिकाओ भी है सिरिफ सिरिफ दो सुरुपे का माईक है भाई यह राशीद भाई बैक जोन वाले उन्होंने रेकमेंड किया था मेरे को यह आप नाम देख सकते हो ले लेना अगर आप किसी को लेना है जो मेरा हेलमेट के अंदर लगा हुआ है जिस तरीके से यह वाला माईक है सिरिफ दो सुरुपे का यह और यह मोटर वोलोगिंग के लिए सब में बैस्ट है अगर जिसको रॉड वाला जो अफॉर्ड नहीं कर पा रहा है तो अब यह यह वाला यूज कर सकते हो आप सच में बहुत ही बैस्ट है उसके बाद में सेकेंड वाला माईक मेरे पास यह है जो मैं कभी व्लोगिंग करता हूँ तो उसके अंदर यह रॉड का एक है जो साड़े पास छेजार रुपे का है यह एक है मेरे पास और यह है अपना गोरिला पॉड सब में बैस्ट है यह यह तो ब पेड़ पे लगा दिया आपने कहीं पे खड़ा कर दिया आपने एक तीनों टांगों पे इस तरीके से स्टैंड भी कर लेता भाई यह बहुत ही बैस्ट है अगर आपको एक कोई स्टैटिक शॉट लेना है आपके एक गाड़ी चाहरी है अपने एक लो मांट करके रखा हुआ आप इससे ले सकते हो भाई बहुत ही बहुत ही बढ़ी है उसके बात में मैं बात करूंगा टैलसीन की यह गोप्रो मांट की बहुत ही बैस्ट और बढ़िया क्वालिटीक है भाई है अभी मैंने जो यूस कर रहा हुँना मैं वह 3M वाला है वह अभी मैंने जस्ट कुछ य आप द यह हुआ टाइट कर दिया घ्र जाता है अब लिकाल हम भी सकते अब चीपकता है वो फूर अपको लेना है तो यह ले सकती हो तो आर सस्ता आता है यह था वह सारा सटाप घूて मैं मोटो प्लगी में यूज्जच करता हूं लो आप देखते हो यह वाली बहुत झाव और रही बात उन लोगों की मैं बात करता हूं जो मुबाइल से कर रहे हैं सच में कर रहे हो ठीक है बहुत अच्छी बात है आप लोग नहीं कर पाते हो कुछ चीज़े हैं वह समझ सकता हो मैं उन लोगों गलत तो नहीं बुलूँगा ऐसा कुछ जो भी नाई तो उनका content में बुलूँगा क्या खराब है सिर्फ यहीं बुलूँगा भाई लोग अगर आप कर रहे हो ना तो सच में थोड़ा सा इंवेस्ट करके ना आप एक गोपरो पर इंवेस्ट कीजिए वहले आप गोपरो 7 लीजिए 8 लीजिए बहुत कम में मिल जाता है आपको 7 लीजिए 7 भी अगर आप बॉलूहीं में मिल जाएगा अगर आप बॉम्बे से हो तो आपको पता है कहा से लेना है बॉम्बै जो सेंट्रल मार्केट एले टीमारा मार्केट वाँ पर जाएए 7 और GoPro 8 आपको सस्ते रेट में मिल भी जाता है वहां पर बहुत अच्छा मार्केट भी है अब देखके लिए एक माइक जो है वह लीजिए आप एक मस अच्छे वीडियो बना सकते हो इसलिए मैं बुलू हूँ अगर आप इंवेस्ट कर रहे हो ना तो अपने GoPro सेटप पर आज के तारीक में अगर आप एक मोटर व्लॉगिंग करते हो यह था अपना GoPro के सेटप का वीडियो आप लोगो को कैसा लागा ज़रूर बताना और जो चैनल पर नए है ना तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना ऐसे बहुत सारे वीडियो मैं लाता रहूंगा कभी-कभी है प्लीजड लाइक एंड साब्सक्राइब मैं चैनल ट्रेवल बीट में तो देख से मरी वीडियो ट्रेवल तो देखते निये मेरे चैनल्ष के तो देख दोते हैं मेरे वीडियो अ झाल झाल